आज हम बनाएंगे restaurant style veg angara. इसे आप mixed veg भी कह सकते हैं। ये काफ़ी स्पाइसी तो होती ही है, लेकिन इसका smoky flavour इसके टेस्ट को दुगुना कर देता है। स्पेशल मौके को और स्पेशल बनाने के लिए आप बनाएं VegAngara। आसानी से बनाने के लिए आप मेरा वीडियो देखें, पसंद आने पर लाइक और शेयर करना ना भूलें। और अगर अभी तक आपने मेरे You Tube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। आइए इसे बनाना शुरू करते हैं। VegAngara बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 100 ग्राम Broccoli ली है, जिसे वाटर से वॉश करके क्लीन कर लिया था और इसका फ्लावर पार्ट यूज़ किया है। आप चाहें तो इसके स्टेम पार्ट भी यूज़ कर सकते हैं। साथ में 100 ग्राम Carrot ली है, जिसको लॉन्ग पीसेस में कट किया हुआ है। साथ में 100 ग्राम Beans, vegetables आप अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग चेंज कर सकते हैं। साथ में मैंने 3 अनियन लिए हैं, जिसको चॉपर की हेल्प से बारीक कट कर लिया था। आप चाहें तो ग्रेटर भी यूज़ कर सकते हैं। और साथ में 4 Tomatoes लिए हैं, जिसकी प्यूरी बना के तैयार कर लिया है। साथ में ginger garlic paste, cashew nut paste, red chilli paste, 100 gram tofu लिया है। आप चाहें तो प्लेन Paneer भी यूज़ कर सकते हैं। साथ में 1 Red Capsicum, 1 Green Capsicum, 3 tbsp Curd लिया है, Kasoori Methi, dry red chilli powder, Turmeric powder and salt लिया है। मैंने यहाँ पर एक फ्राइंग पैन में वाटर बॉईल करने के लिए रखा है, जिसके अंदर मैं Carrot को डाल रही हूँ और इसी के साथ मैं Beans और Broccoli को भी डाल दूंगी। हमें वेजिटेबल्स को लगभग 40% तक कुक करना रहेगा। इसके लिए लगभग 4 से 5 मिनट के लिए हमें बॉईल करने के लिए रखना रहेगा, लेकिन मैं इसे कवर करके रखूँगी ताकि वो 2 से 3 मिनट में ही बॉईल हो जाए। अभी हम इसके अंदर 1 टीस्पून Salt ऐड कर रहे हैं ताकि जब वेजिटेबल्स बॉईल हो तो सॉल्ट का टेस्ट वेजिटेबल्स के अंदर तक समा सके। अभी वेजिटेबल्स 40-50% कुक हो चुकी है। मैं इसे एक छलनी में बाहर निकाल देती हूँ ताकि एक्स्ट्रा वाटर जो भी होगा वो छलनी के थ्रू बाहर निकल आएगा। अभी हम इसके ऊपर कोल्ड वाटर डाल रहे हैं ताकि इसका कुकिंग प्रोसेस भी बंद हो जाए और वेजिटेबल्स का ग्रीन कलर भी बरकरार बना रहे। मैंने एक फ्राइंग पैन में 2 टेबलस्पून Oil गरम किया है, जिसके अंदर हाफ टी स्पून जीरा डाल दिया है। इसी के साथ में 1 teaspoon ginger garlic paste भी डाल दिया है। साथ में जो हमने अनियन फाइनली चॉप्ड करके लिए थे वो हम इसके अंदर ऐड कर देंगे और लगभग 1 से 2 मिनट के लिए हम भून लेंगे। लेकिन इससे पहले हम इसके अंदर 1 टीस्पून Salt ऐड कर देंगे ताकि अनियन बहुत जल्दी से भुनकर तैयार हो जाए और इसका कलर जल्दी ही गोल्डन ब्राउन कलर का हो जाए। हमें इसे 1 से 2 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर भुनना रहेगा।
आप देखिए अनियन का कलर हल्का चेंज हो चुका है। अभी मैं इसके अंदर 1 teaspoon red chilli paste add कर रही हूँ। ये मैंने कश्मीरी ड्राई चिली को हाफ एन आवर के लिए वाटर में सोक करके रख लिया था और फिर मिक्सर ग्राइंडर की हेल्प से मैंने इसका पेस्ट बनाकर तैयार कर लिया था। अभी हम इसको एक मिनट के लिए भून लेंगे। आप देखिए चिली पेस्ट की वजह से इसका कलर बहुत ही सुंदर आया है। अभी मैं इसके अंदर वन फोर्थ टी स्पून हल्दी पाउडर ऐड कर रही हूँ। इसी के साथ में हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर ऐड कर देंगे और साथ में 1 टीस्पून धनिया पाउडर भी ऐड कर देंगे। और अभी इन सभी को बहुत अच्छे से मिक्स कर देंगे। आप फ्लेम को कंटिन्यूस अभी लो टू मीडियम बनाए रखें। आप देखिए सब कुछ बहुत अच्छे से मिक्स हो चुका है। अभी मैं इसके अंदर टोमेटो प्यूरी ऐड कर रही हूँ। इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। और इसी के साथ में जो हमने कैप्सिकम ली थी वो रेड और ग्रीन कैप्सिकम दोनों इसके अंदर ऐड कर देंगे, क्योंकि हमने इसको बॉईल नहीं किया था, इस वजह से हम इसी प्यूरी के साथ करीब 1 से 2 मिनट के लिए कुक कर लेंगे। अभी लगभग 2 मिनट हो चुके हैं। अभी हम इसके अंदर Cashew नट पेस्ट ऐड कर रहे हैं। मैंने यहाँ पर 8 से 10 काजू को हाफ एन आवर के लिए वाटर में सोक करके रख लिया था और एक ग्राइंडर की हेल्प से इसका पेस्ट बनाकर तैयार कर लिया था। इसी के साथ में हम इसके अंदर ऐड कर रहे हैं 3 टेबल स्पून Curd. इसको भी बहुत अच्छे से मिक्स कर देंगे। अभी हमने जो वेजिटेबल बॉईल करके रखी थी वो हम इसके अंदर ऐड कर देंगे और इसी के साथ 250 एम एल हम वाटर ऐड कर देंगे ताकि सारी वेजिटेबल ग्रेवी के साथ बहुत अच्छे से कुक होकर तैयार हो सके। अभी हम इन सभी को बहुत अच्छे से मिक्स कर रहे हैं और लगभग 2 से 3 मिनट के लिए हम इसे पका लेंगे। अभी हमारी ये Mixed Veg बहुत अच्छे से बनकर तैयार हो चुकी है। मैं इसके अंदर पनीर ऐड कर रही हूँ। मैंने पनीर को फ्राई नहीं किया था, मैंने एज इट इज़ इसे पीसेस में कट करके यूज़ कर लिया है, इसलिए हमें इसे कुक करने की ज़रूरत नहीं है। अच्छे से आप मिक्स कर लें और इसी के साथ में जो Kasoori Methi ली थी उसको हथेली से हल्का सा रब करके आप इसको ऐड कर लें ताकि इसका फ्लेवर काफ़ी अच्छा आ जाए। अभी हम इसको भी बहुत अच्छे से मिक्स कर देंगे। हमारी ये Mixed Veg बहुत अच्छे से बनकर तैयार हो चुकी है। लेकिन smoky flavour देने के लिए मैं यहाँ पर एक छोटा सा बॉल रख रही हूँ जिसके अंदर मैं जलता हुआ कोयला डाल रही हूँ और इसके ऊपर इलायची पाउडर स्प्रिंकल कर देंगे और इसी के साथ इसके ऊपर 1/4 टीस्पून Ghee भी डाल देंगे। और अभी हम इसे कवर करके 1 मिनट के लिए रख देंगे ताकि सारा स्मोक इस पूरी वेजिटेबल के अंदर बहुत अच्छे से समा सके। अभी लगभग 1 मिनट हो चुका है। हम इस बॉल को बाहर निकाल लेते हैं और गैस का स्विच ऑफ कर देंगे। अभी हमारी ये VegAngara बहुत अच्छे से बनकर तैयार हो चुकी है। अभी ये सर्व करने के लिए बिल्कुल रेडी है। आप इसे चपाती, नान या पराठा किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। इसमें यूज़ होने वाले ingredients को हम एक बार फिर से रिकैप कर लेते हैं।